कि ही वाज आस्किंग कि मैं क्या खाना चाहता हूँ या क्या लेना चाहता हूँ, बड़ा इंग्लिश में बोल रहा था। मेरी इंग्लिश बड़ी गंदी थी, तो मैं क्या करता था, ट्रांसलेट करके बोलने की कोशिश करता था। तो मैं ट्रांसलेट करके बोलने की कोशिश तो कर रहा था, बट वो उसको समझ नहीं पा रहा था, लग रहा था। और उसने एक लुक दिया मुझे ऐसा घूम के, और वो लुक ऐसा था कि इधर I am third class citizen of this country और I am alien, कि यार दिल्ली में रह के इतने अपस्केल रेस्टोरेंट में आए हो और आपको इंग्लिश नहीं आती। तो एक क्वेश्चन मेरे मन में खटका कि मेरी प्रॉब्लम क्या है, इंग्लिश नहीं आती इसमें मेरी प्रॉब्लम क्या है, मेरी मदर टंग इन हिंदी है ना, very proud of my mother tongue, तो why should I run after English. But उस दिन रियलाइज हुआ कि नहीं यार, इंग्लिश इज वेरी इंपॉर्टेंट, और जो आज मैंने ह्यूमिलेशन झेली है इसको मैं नहीं झेलूंगा। So I have come up with the idea कि एक ऐसा ऐप बनाया जाए, एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया जाए कि आप पढ़ रहे हो, चाहे वो ऑनलाइन पढ़ रहे हो, चाहे ऑफलाइन पढ़ रहे हो, डिजिटल डॉक्यूमेंट में कुछ भी पढ़ रहे हो, और अगर आप ये जो लैंग्वेज बैरियर वाला इशू है वो ना हो।
हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे चैनल पे हैं सत्यपाल चंद्रा भाई, जो कि MagTapp के फाउंडर हैं। इससे पहले हमने रोहन के साथ वीडियो की थी, जो आप सभी ने देखा था, उसको काफ़ी ज़्यादा आपने लाइक किया। तो हमने सोचा कि सत्यपाल भाई के साथ भी वीडियो करते हैं। ये दिल्ली आए थे तो मैंने बोला हम ये मौका मिस नहीं करेंगे और इनके साथ वीडियो करेंगे। तो भाई ने ₹500 करोड़ की कंपनी बनाई है, इसके साथ साथ काफ़ी स्टार्टअप्स और बिजनेसेस को फेल भी किया है, मतलब वो एक्सपीरियंसेस भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इनकी बुक्स हैं कुछ, इनको जैसे इंग्लिश में प्रॉब्लम होती थी, इंग्लिश ये अच्छे से नहीं या तो डिलीवर कर पाते थे या बोल पाते थे, लिख पाते थे, लेकिन इन्होंने इंग्लिश में ही 11 नॉवेल्स और बुक्स लिख डाली। तो वो सब की भी जर्नी हम जानेंगे कैसे काफ़ी इंस्पायरिंग लगती है कि भाई जिसको इंग्लिश नहीं आती थी उन्होंने इतना अच्छा किया कि वो इंग्लिश में बुक्स भी लिख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, कंपनी बना रहे हैं, ब्रांड्स बना रहे हैं, काफ़ी अच्छा रेवेन्यू बना रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो से आप सभी को सीखने को मिलेगी कि कैसे आप भी अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो और कैसे लाइक इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियां लोग बनाते हैं और पीछे पूरी कहानी लाइक कैसे स्टार्ट किया, बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी। तो दोस्तों सत्यपाल भाई की जर्नी को जानने के लिए आप वीडियो को पूरा कंप्लीटली लास्ट तक देखिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस यही गुजारिश रहेगी कि अगर आप सब चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे कि मोटिवेशन बनता है और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो दोस्तों सीधे चलते हैं हम सत्यपाल भाई से और इनके बारे में जानते हैं कि कैसे इन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट की, क्या करते हैं, सारी चीज़ें। तो आपका स्वागत है सत्यपाल भाई हमारे चैनल पे, और काफ़ी टाइम से हम सब वीडियो करने की लाइक कोशिश कर रहे थे, फाइनली पॉसिबल हो पा रहा है। तो जो लोग आपको नहीं जानते सत्यपाल भाई, आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करिए।
Thank you Amit, thank you for wonderful introduction. आपने बहुत अच्छे शब्दों का उपयोग किया, and really I am thankful for that, for having me over here. So I think I would start my first entrepreneur journey कि मैंने कैसे स्टार्ट किया, बिकॉज आपका चैनल जो है more lenient toward entrepreneurship, then I will also let you know कि मैंने अपनी बुक की जर्नी कैसे किया, फिर मैंने अपनी पूरी लाइफ की जर्नी कैसे शुरू की। तो MagTapp की जर्नी शुरू होती है 2019 में, बिकॉज मैं बिहार से आता हूँ, बिहार के एक छोटे गाँव से आता हूँ। तो प्रॉब्लम ये थी कि मैंने लैंग्वेज बैरियर वाला इशू बहुत फेस किया था कि मुझे खुद इंग्लिश बोलनी नहीं आती थी, और मुझे लगता है कि not in India, across the globe मेरे जैसा लाख अरबों लोग ऐसे हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती। प्रॉब्लम क्या होता था, जो बेस प्रॉब्लम है आज भी अगर सिर्फ हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में 90% कंटेंट आज भी इंग्लिश में अवेलेबल है, चाहे वो इंटरनेट पे हो, चाहे डिजिटल बुक्स में हो, मैगजीन्स हो, न्यूज़पेपर हो, जितनी भी स्टैंडर्ड कंटेंट है आज भी इंग्लिश में अवेलेबल है, बट 90% जो इंडिया के लोग हैं, वेदर वो बिहार के हो, तमिलनाडु के हो, कर्नाटका के हो, वेस्ट बंगाल के हो, 90% लोगों को इंग्लिश आती नहीं है। अब बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी सिचुएशन है, 90% जो स्टैंडर्ड कंटेंट है वो इंग्लिश में अवेलेबल है, बट 90% लोगों को इंग्लिश नहीं आती। और जस्ट बिकॉज 90% लोगों को इंग्लिश नहीं आती, वो 90% जो लोग हैं, जो इंटरनेट पे जितने अच्छे कंटेंट पड़े हुए हैं, जो इंटरनेट का एक्चुअल पोटेंशियल है, जो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, आपको एक बहुत अच्छा डायरेक्शन दे सकता है लाइफ में, उसका यूटिलाइज नहीं कर पाते। जो मैक्सिमम लोग हैं, अगर आप भी देखोगे आज अगर tier two, tier three, tier four cities में जाओगे तो इंटरनेट को कैसे यूज कर सकते हैं, करते हैं। जियो के पेनिट्रेशन के बाद आज हर किसी के मोबाइल में इंटरनेट आ गया, बट उनका वो यूज क्या करते हैं, इधर वो व्हाट्सएप पे कॉलिंग करते हैं या फिर वीडियो देखते हैं। They never utilize internet for the skill development, किससे कुछ नॉलेज गेन कर ले, कुछ पढ़ ले। सो, मेरे मन में ये आइडिया था, बिकॉज ये लैंग्वेज बैरियर वाला प्रॉब्लम मैंने अपने करियर में बहुत फेस किया था। तो मुझे, और जो अभी ऐसा नहीं है कि लैंग्वेज बैरियर वाला प्रॉब्लम के बारे के कारण लोग कुछ पढ़ नहीं पाते, बट बड़ा जो अभी का सोल्यूशन है बड़ा डिफिकल्ट है। पहला क्या करते हैं लोग, अगर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो डिक्शनरी लेके बैठेंगे, फिर कुछ आया एक भारी सा वर्ड आया उस पर अटक गया, फिर उसको मतलब देखेंगे, समझेंगे, फिर पढ़ेंगे, या ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो उसको कॉपी करेंगे, Google में पेस्ट करेंगे, ऑनलाइन डिक्शनरी में पेस्ट करेंगे, मतलब समझेंगे, फिर पढ़ेंगे। दिक्कत ये है कि सोल्यूशन अभी भी है, लेकिन बड़ा ना कॉम्प्लिकेटेड सोल्यूशन है। क्या होता है, अगर हम पेपर पढ़ रहे हैं, 8-10 भारी वर्ड मीनिंग आ गए तो हमारा दिमाग खराब हो जाता है, अरे यार नहीं पढ़ना, इंग्लिश हमारे बस की बात नहीं, हिंदी में पढ़ लो मजा आता है, ये समझ में नहीं आना। सेम चीज ऑनलाइन के साथ होती है। So I have come up with the idea कि एक ऐसा ऐप बनाया जाए, एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया जाए कि आप पढ़ रहे हो, चाहे वो ऑनलाइन पढ़ रहे हो, चाहे ऑफलाइन पढ़ रहे हो, डिजिटल डॉक्यूमेंट में कुछ भी पढ़ रहे हो, और अगर आप ये जो लैंग्वेज बैरियर वाला इशू है वो ना हो, तो हमने एक सोल्यूशन बनाया। उसमें ये होता है कि आप पढ़ रहे हो, चाहे वेब ब्राउजिंग कर रहे हो, डॉक्यूमेंट रीडर में कुछ ई बुक पढ़ रहे हो, पीडीएफ पढ़ रहे हो, वर्ड पढ़ रहे हो, फिजिकल डॉक्यूमेंट पढ़ रहे हो, आपको कुछ नहीं समझ में आया, जैसे उस वर्ड पे टैप करो, लेस देन ए सेकंड आपको विजुअल मीनिंग मिलेगा विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। अब लॉजिक ये है कि वर्ड वाला मीनिंग पहले से था तो विजुअल क्यों? विजुअल जो हमारे दिमाग में होता है नॉर्मल वर्ड से साठ हजार गुना फास्ट प्रोसेस होता है और एक वर्ड की तुलना में छह गुना ज्यादा इंफॉर्मेशन देता है। तो इससे क्या होता है, आपका रीडिंग का प्लेजर बना रहता है, आपका रिटेंशन बना रहता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह होता है कि आपको टैप किया वहीं पे विजुअल मीनिंग मिला, स्वाइप अप किया विजुअल मीनिंग डिसअपियर होगा, तो आपको जो पढ़ने का जो मजा है, जो इंटरनेट का में अभी जो रियल कंटेंट पढ़ के जो आप अपने आप को एम्पावर कर सकते हो, अपनी लाइफ को ईजी बना सकते हो, वो प्लेजर बड़ा कंटिन्यू रहता है। तो that's the reason I have found Magtapp.
बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी मतलब इंस्पायरिंग सी जर्नी है आपकी, काफ़ी बढ़िया सा टूल आपने बनाया और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। लाइक मैंने भी यूज़ किया था MagTapp को, लाइक जब हमने लास्ट वीडियो किया था उसके बाद फिर मैं तो थोड़ा सा, मेरी भी इंग्लिश भी डामाडोल थी, बट अभी तो थोड़ा बहुत अच्छा खासा हम बोल लेते हैं, मतलब इतना अच्छा भी नहीं बट बोल लेते हैं। तो अभी जैसे सत्यपाल भाई आप बिहार से आते हैं, मतलब तो वहाँ पे ज़्यादा क्रेज़ रहता है कि यूपीएससी करो, एसएससी में कुछ करो या फिर आप आईएएस बन जाओ, तो सरकारी नौकरी के पीछे लोग ज़्यादा वहाँ पे प्रेशराइज करते हैं। आपको भी तो कभी किया होगा ना आपके पेरेंट्स ने कि आप ये सब क्या कर रहे हो, फालतू चीज़ें, आपको भी यूपीएससी में आना चाहिए, ये सब करना चाहिए, राइट? तो क्यों, like how you come up और कैसे आपने उसको ओवरकम किया?
सबसे अच्छी बात थी कि मेरे पापा ने मुझे कभी प्रेशर ही नहीं किया करना क्या चाहिए, बिकॉज उन्होंने लाइफ में कुछ खुद नहीं किया था and he was not capable enough to do anything, तो उन्होंने कुछ प्रेशर नहीं किया because he was knowing that कि अरे मैंने इसको कुछ किया नहीं तो मैं प्रेशर क्यों क्यों ना करूँ। तो मेरे लिए लाइफ में सबसे अच्छी लिबर्टी यही रही आज तक कि whatever I I wanted to do in my life वो मैंने अपने दम पे किया है। हाँ, यूपीएससी वाला पार्ट मेरे साथ भी आया था, मतलब जब मैंने कुछ दस नॉवेल लिखे थे उसके बाद I went to Mumbai, I was making a film और उस, कुछ लोगों ने चीट किया था, then I came back to Delhi. So उसके बाद क्या हुआ, मैंने 17 और 18 मंथ मैंने आईएएस की प्रिपरेशन की थी एंड वो जो फेज था जिसमें मुझे लगता है कि उस 18 मंथ का जो प्रिपरेशन का फेज था, I become very intellectual person, I have knowledge about everything. But जिस दिन मेरा एग्जाम शेड्यूल था, I have skip that, no I am not going to appear for that, क्योंकि मुझे लगता था कि नहीं यार, दिस इज नॉट, मैं इसके लिए नहीं बना हूँ। और ये होता है कि सबसे अच्छा आप अगर अपने आप को एक्सेप्ट कर लो कि ये मुझे करना है या मैं इसके लिए बना हूँ, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम में बहुत ऐसे लोग होते हैं जो वो करना नहीं चाहते बट जबरदस्ती करते हैं। सपोज बहुत से लोग होते हैं जॉब करना नहीं चाहते बट वो करते हैं बिकॉज इधर उनको फैमिली मैनेज करना होता है या फिर सोसाइटी को फॉलो करना होता है, पैसे कमाना होता है। बट मुझे उस वक्त समझ में आ गया था कि no, I am not made for this, so there is no point to stretch. Even मैं क्रैक भी कर लूंगा, जो I was optimistic because I was a good student, मैं क्रैक कर लूंगा, but this is not something I am made for. So मैंने कहा नहीं, दिस इज नॉट मेरा जो फोर्टे है वो एंटरप्रेन्योरशिप में है, मेरा जो फोर्टे है वो क्रिएटिविटी में है, मेरा जो फोर्टे है राइटिंग में है, कंटेंट मेकिंग में है, फिल्म मेकिंग में है। तो लाइफ एक है, why should I live with regret कि यार काश मैंने उस समय ट्राई किया होता तो मैं कुछ और कर रहा होता, और अगर शायद नहीं भी कुछ करता तो एटलीस्ट मेरे साथ ये सेटिस्फेक्शन है कि I have given my best irrespective of anything. तो मैंने कहा नहीं, I am not going to do that. So मैं अपना जो पैशन उसको परस्यू करता हूँ।
तो सत्यपाल भाई, अभी आपकी काफ़ी बुक्स भी आई हैं, लाइक आपने 11 बुक्स पब्लिश की हैं। अब आपने जैसे हमने हम मैं आपको जानता हूँ कि आपने बताया स्टार्टिंग में कि आपको इंग्लिश नहीं आती थी उतनी अच्छी, बट आपने बुक्स इंग्लिश में लिख डाली, तो ये कैसे पॉसिबल हो पाया? Like how you write, like how you have written 11 books?
बड़ा एक अच्छा सा इंसिडेंट हुआ था दिल्ली में मेरे साथ 2010 में, यही साउथ एक्सटेंशन में हुआ। ये था बेसिकली कि मैं जॉब करके आ रहा था, उस दिन मैं जॉब छोड़ दिया था कि नहीं, this is the last day. Actually मेरी मैनेजर से बहस हो गई थी, तो that day I promise to myself कि नहीं, आज के बाद मैं जॉब नहीं करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाएगा। सो, उस दिन ऐसा लगा था कि अभी जॉब मैं करूंगा नहीं करूंगा तो फिर करूंगा क्या, मेरे पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं था, I was just tenth class, ठीक है। उसके बाद जो मैंने प्लस टू और जो ग्रेजुएशन किया ओपन से किया, उस टाइम तक मैंने ग्रेजुएशन भी नहीं किया था। सो, मैंने लगा कि यार ये आखिरी बार सैलरी आई है तो इस बार एंजॉय कर लो, आगे का नहीं पता क्या होने वाला है। So I went into very upscale restaurant in South Extension, एक अच्छा सा रेस्टोरेंट था। अब अच्छे से रेस्टोरेंट में ये होता है जो वेटर भी होता है ना, वो क्योंकि वहाँ पे जो लोग आते हैं बड़े क्लासी आते हैं, तो वो आपसे इंग्लिश में कम्युनिकेट करते हैं। तो सेम थिंग उसने मेरे साथ भी किया कि ही वाज आस्किंग कि मैं क्या खाना चाहता हूँ या क्या लेना चाहता हूँ, बड़ा इंग्लिश में बोल रहा था और मेरी इंग्लिश बड़ी गंदी थी, तो मैं क्या करता था ट्रांसलेट करके बोलने की कोशिश करता था। तो मैं ट्रांसलेट करके बोलने की कोशिश तो कर रहा था बट वो उसको समझ नहीं पा रहा था, लग रहा था और उसने एक लुक दिया मुझे ऐसा घूम के, और वो लुक ऐसा था कि इधर I am third class citizen of this country और I am alien, कि यार दिल्ली में रह के इतने अपस्केल रेस्टोरेंट में आए हो और आपको इंग्लिश नहीं आती। तो एक क्वेश्चन मेरे मन में खटका कि मेरी प्रॉब्लम क्या है, इंग्लिश नहीं आती इसमें मेरी प्रॉब्लम क्या है, मेरी मदर टंग इन हिंदी है ना, very proud of my mother tongue, तो why should I run after English. But उस दिन रियलाइज हुआ कि नहीं यार, इंग्लिश इज वेरी इंपॉर्टेंट और जो आज मैंने ह्यूमिलेशन झेली है इसको मैं नहीं झेलूंगा। सो नेक्स्ट सिक्स मंथ के लिए मैंने आपको प्रॉमिस किया कि कुछ भी हो जाए, इरिस्पेक्टिव ऑफ एनीथिंग, अगले छह महीने में I want to develop good command over my communication skill. आगे के छह महीने में I just close myself within a room, कुछ नहीं करना था मुझे, सिर्फ इंग्लिश की तैयारी करनी थी, इंग्लिश सीखना था, इंग्लिश कैसे बोलते हैं, व्हाट इज अ वोकेबुलरी। और मैंने छह महीने में अपने आप को इंग्लिश में इस काबिल बनाया कि मैं एक बेस लेवल के इंग्लिश में कम्युनिकेटर बन सकूं और इंग्लिश को समझ सकूं, लिख सकूं। उसके बाद बिकॉज मैंने बोला कि मैंने जॉब छोड़ दिया था तो मेरे पास कोई करियर ऑप्शन नहीं था, तो मैंने कहा कि जस्ट एस्केपिंग फ्रॉम रियलिटी कि मेरे पास कोई करियर ऑप्शन नहीं था, I have written my first book. उसने वो बुक बहुत अच्छा चली, उसके बाद ये जर्नी शुरू हुई। अभी जैसे लेटेस्ट मेरी इलेवेंथ बुक आई, a promise among the dark winds. This book is a mythological fiction, this is a fan fiction, this is a fantasy. ये स्टोरी है एक कपल की जो इंडिया के बहुत ही मिथिकल सिटी में रहते हैं, जो बहुत, जिसमें हमेशा बर्फ होता है। वो एक नॉर्मल कपल के रूप में रहते हैं, बट जब एक दूसरे को जानने की कोशिश करते हैं तो they got to know that कि they are not ordinary human being. जो लड़की होती है वो एक गोल्डन एंजल होती है। गोल्डन एंजल वो होती है जो once comes in generation, she is very beautiful, she is very powerful, she is very charismatic. और जो लड़का होता है वो भी एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग नहीं होता, वो भी एक मॉन्स्टर होता है। और जब एक दूसरे को जानने की कोशिश करते हैं तब पता चलता है कि वो एक ट्वेंटी थाउजेंड ईयर ओल्ड हिस्ट्री से कनेक्टेड है। तो जो पूरी बुक है वो दो पार्ट में चलती है, एक what has happened twenty thousand year back and what is happening in parallel world, और वो कौन सा प्रॉमिस है, वो कौन सा रिस्ट्रिक्शंस है, क्या है जो दोनों को बाइंड करके रख रही है। तो एक सीरीज ऑफ फिक्शन है जिसके पहली पार्ट भी रिलीज हुआ, a promise among the dark winds.
बिल्कुल, मतलब मैं आप जब बता रहे हैं ना कि वो दो कहानी लाइक मॉन्स्टर और एंजल, तो मैं मैं भी अपने मुझे भी वैसी चीज़ें जो एडवेंचरस रहती है काफ़ी अच्छा लगता है सुनने में, जानने में। तो ये कैसे स्टोरी कैसे आई, मतलब आपके माइंड में आपने बनाया या फिर आपका थॉट प्रोसेस लाइक कैसा चलता है, आप क्या कैसे आया ये?
यार मैंने बड़ी लव स्टोरीज, मैंने बुक्स पढ़ी थी लव स्टोरीज को, तो मेरा ना हमेशा से ख्वाहिश था कि ऐसी लव स्टोरी लिखूं ना जो बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी, बड़ा लीक से हटके हो। तो अगर बुक के आधे पार्ट में जाओगे तो लगेगा कि बहुत ही नॉर्मल लव स्टोरी चल रही है, बड़ा बड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी वे में चल रही है। एक मिथिकल सा सिटी है जहाँ पे सिर्फ बर्फ है और वहाँ पे सिर्फ लेक्स है। और देन मुझे लगता था कि लव स्टोरी ना बड़ा लॉन्ग लास्टिंग होना चाहिए, तो उसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स डालो जो नॉर्मल ह्यूमंस में नहीं होते। इसलिए मैंने एक लड़की को एंजल बनाया, क्योंकि हर हम लड़की को हमेशा एंजल कहते हैं। तो कॉन्सेप्ट वाज कि एक ऐ-, ऐसा एंजल क्रिएट करो जो पूरी दुनिया में वन पीस हो, तो उसके लिए हमने गोल्डन एंजल बनाया था। Concept behind golden angel is she once only comes in a generation, and same thing with the man, कि वो लड़का मेल कैरेक्टर क्या होता है, हमेशा लिटिल डोमिनेटिंग होता है, एग्रेसिव होता है। तो male was a monster but he is so emotional, और उसके अंदर खुद के कॉन्फ्लिक्टिंग जोन चल रहा है कि I am a monster, I am a normal human being. और ये फिर इस पूरी स्टोरी को हमने 20,000 साल पहले एक, एक घटना हुई थी, एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट, जो अभी भी हिस्ट्री में होती है, लाखों साल में एक बार होती है। तो I have research about that, that is known as planetary alignment. So what is planetary alignment? उस टाइम जब प्लानिटरी अलाइनमेंट एक 24 घंटे का एक पीरियड होता है जिसमें हमारे जितने भी नौ ग्रह होते हैं सेम एक्सिस में आ जाते हैं। उस टाइम जो अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स होता है इतना ज्यादा होता है कि there is a wide wide space destruction होता है, बिल्डिंग्स गिर जाएँगी, आंधी आएगी, तूफान आएगा, समंदर में पानी ऊपर उठने लगेगा। तो उस पार्टिकुलर घटना जो 20,000 साल पहले हुई थी, वहाँ से इनकी स्टोरी शुरू होती है जो करंट लाइफ में पैरेलली चल रही है।
मतलब काफ़ी अच्छा, मैं, मैं खुद इन, मतलब अपने माइंड में विजुलाइज कर पा रहा हूँ कि अच्छा समुद्र में पानी ऐसे उठेगा, मतलब काफ़ी अच्छा लगता है सोच के। तो जो लोग पढ़ेंगे तो भाई, अ, जिन, जिनको इंटरेस्ट है उनके लिए तो काफ़ी बहुत अच्छी बुक रहने वाली है। तो डेफिनेटली हम सब, अ, भाई का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अभी जैसे अब थोड़ा सा MagTapp की बात कर लेते हैं, तो MagTapp पे अभी काफ़ी इसके फ्यूचर प्लान्स क्या-क्या हैं? जैसे MagTapp आपने स्टार्टिंग में बता दिया कि MagTapp ये प्रोडक्ट है, बट अभी, अ, ये कैसे और लोगों को एम्पावर करेगा, फ्यूचर में क्या प्लान्स हैं और क्या नया आने वाला है?
MagTapp को अभी 45 लाख लोग यूज़ कर रहे हैं। MagTapp का प्रोग्रेस बहुत अच्छा है। राइट नाउ हम और भी लैंग्वेज में एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे हैं, but right now we are more excited, excited about our B to B plan. हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट कर रहे हैं जो जितने भी इंडिया के कंटेंट क्रिएटर्स हैं, पब्लिशर है, एडटेक कंपनीज हैं, वो भी वही प्रॉब्लम फेस करते हैं जो हम प्रॉब्लम फेस करते हैं कि उनके जो कंटेंट है वाइड स्प्रेड ऑडियंस तक नहीं पहुँच पाती because of the language barrier. So we are coming with a platform that is known as M plus. तो उसमें हम क्या करने वाले हैं बेसिकली कि हम सारे कंटेंट क्रिएटर को इस एम प्लस पे हम लाने वाले हैं, तो उनके जो कंटेंट जो है उसको मोनेटाइजेशन का एक अच्छा सा स्कोप मिलेगा, बिकॉज अभी like one tap visual meaning की मदद से कोई भी कंटेंट पढ़ सकता है। अभी जैसे एक, जैसे आपका एक ब्लॉग है Tryootech, so suppose you are earning 10 lakh rupees just because of your traffic, so what we will do, will let you allow to generate 10 lakh rupees the way you want, but will at least कोशिश करूँगा कि 10 लाख रुपए आप एडिशनली जनरेट कर पाओ because of our this M plus system. यहाँ पे हम जितने भी कंटेंट क्रिएटर हैं, एडवर्टाइजर हैं, इन दोनों को मिक्स कर रहे हैं और हम अपना जो विजुअल मीनिंग थिंग्स है उसको हम इंटीग्रेट कर रहे हैं। तो this, this is the very fascinating thing that we are building with intensive use, use of machine learning and artificial intelligence, and within 2 और 3 month will able to scale it up fast.
बिल्कुल, तो सत्यपाल भाई, अभी आपने इतनी सारी कंपनियाँ बनाई, कुछ कंपनियाँ जो आपकी फेल हो गई थी, वो उसके बारे में भी उसका एक्सपीरियंस को शेयर करिए ना कि कैसे वो आपने क्या किया, क्यों फेल हो गई, रीज़न क्या था, क्या सीखा आपने वहाँ से?
कंपनी फेल होने के यार ना बहुत रीज़न होते हैं। पहला रीज़न ये होता है कि आपका को फाउंडर गलत है, दूसरा रीज़न होता है प्रोडक्ट गलत है, तीसरा है कि आपके पास पैसे नहीं है, एग्जीक्यूशन गलत है, मार्केटिंग प्लान गलत है। तो बहुत से रीज़न होते हैं। मैंने इसके पहले मेरी तीन कंपनी फेल हुई है, तीनों में रीज़न अलग अलग थे। फर्स्ट वाले में ये था कि like I was alone doing work having co founder, तो वो एफर्ट नहीं लगा रहे थे, तो मुझे लगा कि यार बेटर है कि अठारह घंटे उन्नीस घंटा पर डे काम करने से अच्छा है कि अगर को फाउंडर का सपोर्ट नहीं मिला तो लेट्स क्लोज इट. दूसरी हमारी मीडिया कंपनी थी जिसमें ये था कि लाइक कंटेंट प्रोडक्शन कंपनी थी, बट मुझे उतनी ज़्यादा एक्सपर्टीज नहीं थी, ठीक है। So I was doing a brick and mortar business, like you know if you are putting suppose a brick and mortar business, like I am putting hundred rupees तो I will get 110 rupees. I am operating on the 5 to 10% of profit, but it was a very daunting task कि रोज मुझे उठ के यही नहीं करना, तो ये वाला था उसके साथ, तो मैंने उसको बंद किया। थर्ड वाली चीजों में मैंने सीखा कि you have to hire the best team. Third वाली कंपनी में हमारा प्रोडक्ट बहुत अच्छा था, but team was not able to deliver it. So even putting lot of money, the final output was a blunder. So लेकिन सबसे अच्छी बात है अमित इन तीनों में कि हमने बहुत सी चीजें सीखी ताकि आगे के टाइम में जो भी मैं करूंगा, इवन हमने MAGTAPP में बहुत सी गलतियां की है, बट इन गलतियों से सीखा कि आगे की जो भी जर्नी होगी अलॉन्ग विथ MAGTAPP और अदर कंपनी, तो इन जो तीन चार कंपनी में जो भी फेलियर था इससे मैंने बहुत कुछ सीखा। वो फेलियर को मैंने MAGTAPP में इंप्लीमेंट किया। इवन MAGTAPP में भी we have seen lot of failure, you know, hiring wrong people, sometime you know making product that is not going to work. अभी जो इनका एक्सपीरियंस होगा मैं आगे की कंपनी में यूज करूंगा। तो जो फेलियर है, जैसे यू आप खुद जानते हो, आप बहुत अपनी लाइफ में खुद फेल हुए, तो failure is the stepping stone of your success. और फॉर मी मुझे ऐसा लगता है कि अपने फेलियर को ना सबसे अच्छा दोस्त बना लो। दोस्त होते हैं ना आपकी चमचागिरी कम करते हैं, आपकी बुराइयां बहुत बताते हैं, अबे तू कुत्ता है, अबे तू कमीना है, अबे तू इसमें अच्छा नहीं है। फेलियर भी हमारे लाइफ में यही करता है, ठीक है, अरे ये क्या था तुम्हारे से ऐसा नहीं हुआ, ये मत करो, इससे ये नहीं होगा। तो अगर अपना फेलियर को एम्बेरस करके अगर अपना अच्छा दोस्त बना लिया ना, तो फेलियर आपको हमेशा गाइड करेगा, वो आपको पचास चीजों से बचा देगा और आपको सही डायरेक्शन दिखाएगा। तो like everyone, I have failed a lot of time, but I have learned the lesson. I'm still failing, I'm still learning the lesson. This is a life long process. तो इसको आप स्किप कर ही नहीं सकते कभी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी भाई जैसे क्या रहता है, एक बहुत ही बहुत प्रॉब्लम होती है जो यूथ है उनमें, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि वो ना डिस्ट्रैक्ट बहुत होते हैं। डिस्ट्रैक्ट मतलब कि जैसे आज अगर हमने कोई स्टार्टअप स्टार्ट किया, सपोज हमने MAGTAPP जैसा ही कोई स्टार्टअप स्टार्ट किया, नेक्स्ट डे हमको पता चलेगा अगर इसमें रेवेन्यू नहीं बन रहा है तो वो कुछ नया स्टार्ट कर देगा, फिर आने वाले बीस दिन में कुछ नया स्टार्ट कर देगा, या फिर किसी से मिल रहा है तो उसने वो बहुत अच्छा कर रहा है तो वो स्टार्ट कर देगा। तो डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचे?
यार अगर आप कुछ करना चाहते हो तो सबसे पहले एक कमिटमेंट होता है। जैसे लाइक मैं एग्जांपल, बड़ा रहा एग्जांपल दे रहा हूँ कि if you want to get in relationship with someone, एक गर्ल के साथ, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कल एक बहुत अच्छी लड़की मिल गई तो आप उसको छोड़ दोगे। यू मेक अ कमिटमेंट कि I am going to stick with you for the life time, even not for the life time, for the longer period of time. ऐसा नहीं कि आप डिस्ट्रैक्ट हो गए।
तो कोई भी कंपनी बनाते हैं या कुछ भी आप करते हो तो इंस्टेंट आपको रिजल्ट नहीं मिलता। तो अगर आप डिस्ट्रैक्ट होना शुरू हुए, कल कल रिजल्ट नहीं आएगा, परसों रिजल्ट नहीं आएगा, हो सकता है एक साल में रिजल्ट नहीं आएगा। It will take lot of time to build a business. आप बिजनेस कर रहे हो, आप नौकरी नहीं कर रहे हो। आप टेंथ क्लास करने में दस साल देते हो, आप ग्रेजुएशन करने में चार साल देते हो, मास्टर्स करने में दो साल देते हो, आप रिजल्ट आप छह महीने में कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो? So doing a business is like you know marrying with your product. You have to at least at least stay for a longer period of time, दो तीन साल, तब आप कम से कम एक कंक्लूडिव डिसीजन पे आते हो कि यार ये चीजें वर्क नहीं कर रही, I need to change this. छह महीने में, एक महीने में कभी कुछ नहीं होता। सो, आपके अंदर पैशन और परसिवरेंस होना चाहिए लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम तक रहने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी आप जब खाली रहते हैं, मतलब जब आप कुछ नहीं कर रहे होते हैं, तो आप क्या कर रहे होते हैं? लाइक आप मूवीज़ देखते हो या फिर कहीं जैसे दुबई चले गए, है ना?
यार मैं बहुत ज़्यादा बुक्स पढ़ता हूँ, ट्रस्ट मी मैं बहुत बुक्स पढ़ता हूँ। मैं खाली टाइम में मेरा most of the favourite time pass है, मैं बुक्स पढ़ता हूँ। मेरे अभी किंडल में अगर आप देखोगे तो 600 से प्लस बुक्स है। I do lot of I read lot of business books. मुझे ड्राइविंग का बहुत शौक है, मैं ड्राइविंग करता हूँ और सीखते रहता हूँ। मोस्ट ऑफ द टाइम मेरा खाली टाइम मैं ऐसे ही स्पेंड करता हूँ। फिर आई थिंक अबाउट कि माई कंपनी की what I am doing wrong, गलत क्या कर रहा हूँ, अगर आउटपुट सही नहीं आ रहा है तो मैं ऐसा क्या करूँ कि आउटपुट सही है। ऐसा नहीं, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि एक दिन मैं कोर्स करेक्शन करूंगा, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करूंगा तो जवाब मिल जाएगा, but if I ask this question again again to myself कि what I am doing wrong, probably one day maybe three four five six seven days later I will get the answer कि यार हाँ ये गलत हो रहा है। या फिर समटाइम जैसे लाइक माइंडेड पीपल होते हैं उनसे डिस्कस कर, करता हूँ कि यार ये ऐसा नहीं हो रहा, इसमें मुझे क्या करना चाहिए, what should be the sort of input that I need to put in to get the exact output that I want. तो लोगों से मिलता हूँ, उनसे बात करता हूँ, जो एक्सपर्ट होते हैं उनसे बात करता हूँ। तो these are the process that ऐसे ही टाइम स्पेंड करता हूँ मैं।
तो सत्यपाल भाई, जैसे आपने ग्यारह बुक्स लिखी, तो इन सब में से भी आपको क्या लगता है कि मैं सबसे ज़्यादा लाइक फेवरेट मेरी बुक कौन सी है, अपनी ही कौन सी फेवरेट बुक है आपकी ग्यारह बुक्स में से?
यार ये बड़ा ही बाइस एंड प्रेजुडिस क्वेश्चंस है। As a being a creator ये मेरे सारे बच्चे हैं और मैंने सब पे एफर्ट लगाया, और जिस टाइम मैं लिख रहा था मे बी उस टाइम वो मेरा बेस्ट प्रोडक्ट था, तो मैं इसमें बाईस बाईस हो जाऊंगा अगर मैं बोलूँ ये खराब है ये अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं। हाँ, बिकॉज ये लास्ट वाला book promise among the dark wind latest है, तो राइट now ये फेवरेट है, बट सारे फेवरेट्स हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। मतलब तो आप अब देख सकते हो कि एक जो सक्सेसफुल आदमी, इंसान क्या सोचता है, थॉट प्रोसेस कैसा है उसका, लाइक मतलब बहुत कुछ आपको सीखने को मिला इस वीडियो से। बाकी भाई हमारी ऑडियंस के लिए एक लास्ट मैसेज आपका क्या रहेगा, जो लोग अपना बिजनेस, स्टार्टअप कुछ भी ग्रो करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, तो आपकी तरफ से उनके लिए एक छोटा सा मैसेज।
आई थिंक यार अगर आप लाइफ में कुछ भी करना चाहते हो तो फर्स्ट पैशन रखो, बट पैशन नहीं ऑब्सेशन रखो। पैशन क्या होता है, लाइक मोस्ट ऑफ द लोग कहते हैं कि कुछ करने के लिए पैशन की जरूरत है। ट्रस्ट में पैशन से पाँच से छह घंटे से ज्यादा काम नहीं होता। पैशन ये होता है कि जो कर रहे हैं वो एंजॉय करो, लेकिन क्या होगा एक में छह सात घंटे के बाद आप बोर हो जाओगे। तो पैशन ही ऑब्सेशन रखो कि अगर मुझे करना है then I have to do it at any damn cost. Obsession क्या होता है, आपको सत्रह से अठारह घंटे काम कर सकते हो, बारह घंटे काम करते हो, चौदह घंटे काम कर सकते हो। पैशन में पाँच से छह। So whatever you want to do, just be so obsessed Set a target, realistic target for yourself कि नहीं छह महीने में करना है, मे बी आप नहीं अचीव कर पाओगे, बट अपने छह महीने का टारगेट रखा तो एट्टी परसेंट तो अचीव कर ही लोगे। So be obsessed about what you do, that's all I want to say.
काफ़ी अच्छी नॉलेज और काफ़ी अच्छी चीज़ें बताई सत्यपाल भाई ने। तो आई होप इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को और जानने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, कोई भी क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हो तो बिंदास नीचे कमेंट कर सकते हो, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। और जो लोग चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो आप सब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ऐसी ही podcast विद अमित जो हमारी सीरीज है, इसमें और सभी इंस्पायरिंग वीडियोस हैं, लाइक जो सक्सेसफुल लोग हैं उनके साथ हमने वीडियो की है, जाके आप उनको भी चेकआउट कर सकते हो और हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को, जानने को मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, दिल्ली रहिए, गाजियाबाद रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Take care, good bye.